Hello class 9 students, welcome to Step Up Academy. I am Dr. Ananaya Dixit, your biology educator. और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका चैप्टर ओवरव्यू। कौन से चैप्टर का? tissues का। ओके, तो tissues क्या होते हैं, सबसे पहले बात तो हम ये कर लेते हैं, थोड़ा अब चैप्टर ओवरव्यू देख रहे हैं तो हम थोड़ा बहुत समझते भी चलें कि क्या होता है। ओके, तो tissues होते हैं जो ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं। लोअर क्लासेस से आप पढ़ते आ रहे हो कि group of cell is known as tissues. अब सिर्फ इतना बोलना तो जस्टिफाई नहीं करेगा, क्योंकि अब आप कौन सी क्लास में आ गए हो, आप आ गए हो क्लास नाइन्थ में। तो अब और कैसे आप अच्छे से प्यार से tissues को एक्सप्लेन कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो, वो हम देखेंगे, बट उसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। ओके, हम फिर बात करेंगे are plants and animals made of same types of tissue. Okay, हम बात करेंगे कि जो plants हैं और जो एनिमल्स टिश्यू हैं, क्या वो एक ही टाइप के टिश्यू से बने हैं? तो ये कैसे होगा? अब थोड़ा मैं हिंट दे देती हूँ आपको कि plants जो हैं और जो एनिमल्स हैं उन दोनों का स्ट्रक्चर जो है वो अलग-अलग है। सबसे पहली बात तो यही आ जाती है कि plants जो है वो मूव नहीं करते और वहीं जो एनिमल्स हैं वो मूवमेंट शो करते हैं। अगर उनको कहीं जाना है तो वो ईजिली जा सकते हैं, उनके पास भगवान ने उनको क्या दिया है, पैर दिए हैं। पर plants के पास तो पैर नहीं है, तो वो कैसे जाएंगे, वो तो नहीं जा सकते। तो कुछ तो डिफरेंस होगा, क्या डिफरेंस होगा और क्या डिफरेंस नहीं होगा वो भी हम देखेंगे हमारे इसी टॉपिक में, इसी चैप्टर में, tissues में। ठीक है, कि plants और एनिमल्स tissues जो हैं वो सेम टाइप के टिश्यू से बने हैं या अलग-अलग टाइप के टिश्यू से बने हैं। ओके, हम ये भी देखने वाले हैं कि जो सेल है, ग्रुप ऑफ सेल्स को tissues बोलते हैं। ग्रुप ऑफ tissues क्या करते हैं, फिर उन ये जो ग्रुप बन जाता है तो ये ग्रुप को हम क्या बोलते हैं। ओके, तो वो भी हम हमारे जब डिटेल लेक्चर देखेंगे तो उसमें बात करेंगे। अब बात करते हैं हम प्लांट टिश्यू की। प्लांट tissues में दो टाइप के tissues आते हैं, meristematic tissues and permanent tissues. अभी जो परमानेंट टिश्यू है, इससे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये टिश्यू जो है ये परमानेंट है, टेम्पररी का कोई खेल नहीं है। वहीं जो मेरिस्टेमेटिक tissues हैं, हो सकता है जब ये परमानेंट है तो हो सकता है ये टेम्पररी हो, बट इसका नाम मेरिस्टेमेटिक क्यों है वो भी हम देखेंगे। मेरिस्टेमेटिक इनके भी कोई टाइप्स होते हैं क्या, वो पूरी बातें हम करने वाले हैं। ओके, तो प्लांट्स टिश्यू में दो टाइप के tissues होते हैं, कौन-कौन से, meristematic tissues and permanent tissues. Okay, फिर मेरिस्टेमेटिक tissues कितने टाइप के होते हैं, एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। ये जो लिखा है ये हमारे मेंबर ने गलत लिखा है, बट मैं बता देती हूँ कि तीन टाइप के होते हैं, एपिकल, इंटरकैलरी और ये एपिकल को इन्होंने रिपीट कर दिया है तो ये तो नहीं है, और the third one is lateral meristem. Okay, तो ये सारे मेरिस्टेमेटिक tissues हैं। मेरिस्टेमेटिक tissues को हम ग्रोथ tissues भी बोलते हैं।
ओके, plants में इनको हम ग्रोथ tissues भी बोलते हैं। अब इनको ग्रोथ tissues क्यों बोलते हैं? हो सकता है कि ये tissues ग्रोथ और डेवलपमेंट में हेल्प कर रहे हैं, हो सकता है, मैं भी श्योर नहीं हूँ, हम देखेंगे क्यों होता है ये। ओके, तो मेरिस्टेमेटिक tissues में ये तीन हैं, ये तीन क्या काम करते हैं, कहाँ मिलते हैं, वो पूरी बातें हम अच्छे से करने वाले हैं। फिर बात करेंगे हम परमानेंट tissues की। जैसे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू तीन में कैटेगराइज थे, वैसे ही परमानेंट टिश्यू भी कैटेगराइज्ड है। सिंपल परमानेंट tissues और क्या है हमारा next, complex permanent tissues. Okay, तो सिंपल जो सिंपल ही होंगे उनमें कुछ ज़्यादा ताम झाम नहीं होगा, और कॉम्प्लेक्स में हो सकता है कि कुछ ज़्यादा ताम झाम हो। ओके, तो सिंपल परमानेंट tissues क्यों सिंपल हैं, why are they called simple, और जो कॉम्प्लेक्स है वो क्यों कॉम्प्लेक्स बोल रहे हैं, वो भी हम देखने वाले हैं, वो भी हम बात करेंगे। सिंपल भी फर्दर कैटेगराइज्ड हैं, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Okay, जो कॉम्प्लेक्स है वो भी फर्दर डिवाइडेड हैं किसमें, दो टाइप्स के टिश्यू में, जाइलम एंड फ्लोएम। ओके, तो ये सारी बातें ना हम बहुत अच्छे से हमारे नेक्स्ट वीडियो में करने वाले हैं। फिर जब हमने एनिमल प्लांट्स टिश्यू की बात कर ली है तो अब हम बात किसकी करेंगे, एनिमल tissues की। ओके, तो हमने तो सबसे पहले यही देखा था कि प्लांट्स टिश्यू और जो एनिमल tissues हैं वो सेम है या डिफरेंट है। ओके, फिर प्लांट tissues की बात कर ली, अब भाई एनिमल tissues की भी तो बात करनी पड़ेगी, है ना। तो एनिमल tissues कितने टाइप के होते हैं, ये होते हैं epithelial, connective, muscular and nervous tissue. Okay, तो एनिमल tissues जो कैटेगराइज्ड है वो फंक्शन के बेसिस पे कैटेगराइज्ड है कि किसका कौन सा फंक्शन है, उस बेसिस पे हमने एनिमल्स टिश्यू को कैटेगराइज करा है। अब एपिथेलियल में कितने हैं, कनेक्टिव में कितने हैं, मस्कुलर में कितने हैं, नर्वस टिश्यू में कितने हैं, है कि नहीं है, वो सारी बातें हम करेंगे। कौन कितने में कैटेगराइज्ड है, किस बेसिस पे कैटेगराइज्ड है, किस बेसिस में हमने उसको डिवाइड करा है एनिमल्स टिश्यू को, वो पूरी बातें हम अच्छे से करने वाले हैं। ओके, तो ये तो हो गया, आपको कुछ तो आइडिया मिल ही रहा होगा कि नर्वस टिश्यू हो सकता है ब्रेन से या नर्वस सिस्टम से रिलेटेड हो, मस्कुलर टिश्यू हो सकता है मसल से रिलेटेड हो, कनेक्टिव tissues में भी कोई चीज़ को कनेक्ट कर रहा हो ये, है ना। और एपिथेलियल tissues जो होती हैं वो आउटर लेयर होती है, इतना प्रोटेक्टिव आउटर लेयर होती है। ओके, और हम डिटेल में देखेंगे। तो यहाँ पे जो है हमारा tissues चैप्टर का ओवरव्यू होता है कंप्लीट। बाकी जो डिटेल है उसके लिए आपको आज ही Step Up Academy को सब्सक्राइब करना है, जहाँ पे आपको केजी से लेके ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल फ्री। साथ ही साथ नीट, जेई, सीयूईटी की भी प्रिपरेशंस होती हैं। Thank you.